हलो एवरिवन वेकम टो माई यूट्यूब चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं मटर पुलाव देखे इसके लिए हमने ले लिया है जीरा तेज पान का पता लॉंग आप इसे तेल कम करके उसमें डाल दीजे हमने प्रिज़र मटर लिया है और तो प्याज लिया है एक बार आप म मेहमान भी आएंगे तो खुश हो जाएंगे इस तरीके के खिले-खिले मटर पुलाव खाकर और उन्हें मज़ा आज जाएगा आप धुक्यें हमने डिइड्लास जावल लेवे हैं तो हम इन्हें वाश कर लेते हैं यह देख्या वाश कर लिया है अब हमारे प्याज आतवां माटर हलकी से फ्राय हो चुके हैं अब हम इसके अंदर मसालो आड करेंगे मसालो के लिए हमने इसमें हल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर नमक आप अपने टेस्ट के कॉर्डिंग डालिए कम ज्यादा जैसा भी आप खाते हैं उसके हिसाब से और थोड़ा सा गर्म मसाला जो कि माने घर में बनाकर रखा हुआ है यह होममेट गर्म मसाला है इसकी बात ही अलग होती है इसकी ख मसाला हलका से जरूर एट कीजिए अब हम इसे अच्छे से मसालों को थोड़ा सा फ्राय करने के बाद दुले हुए चावल डाल देंगे और पानी डालेंगे चूकि हम कूकर में बना रहे हैं पुलाव तो हमें मैजर्मेंट पता है कि एक ग्लास चावल हम बनाते हैं तो उस के इसाफ से देट ग्लास पानी पहले डालेंगे और फिर हम उसमे आधे ग्लास में मैजर्मेंट जालेंगे तो आपके चावल हो यह पुलाव बना रहे हैं तो यह कभी भी गलेंगे नहीं एक्दम घीले खीले बनेंगे नहीं तो ज्यादा पानी हो जाता है तो वह बिलकु चलिए अब हम इससे कुकर को बन करके दो सीटी आने तब का वेट करते हैं ये देखिए सीटी आज चुकी है हम गेस को बन कर देंगे और इसको ठंडा होने का इंतजार करेंगे यदि आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल देखिए इसकी भाप निकल गई है अब हमने कुकर को खोल लिया है कभी भी पहले नहीं खोलना है यदि पहले आप खोल देंगे तो इसकी भाप निकल जाएगी और चावल जो है वह कच्छे रह जाएंगे तो इसलिए पूरे जब तक उसकी भाप अपने आपना निकल जाए जब तक आप उसे ना खोलिए यह देखिए हमारे मटर पुलाव बनने के रेडी हैं आप मेहमानों को खिलाइए और इंजोई कीजिए